Hello friends, welcome to my channel exam Tayari। और आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है बुद्धि के प्रकार। अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा तो मैंने उसमें बुद्धि के डेफिनेशन, उसकी मीनिंग, बुद्धि के आ, की विशेषताएं, बुद्धि को प्रभावित करने वाले कारक और इम्पॉर्टेंट परिभाषाएं बताई हैं। आ, तो उसके बाद आता है कि बुद्धि के प्रकार, बुद्धि के बुद्धि कितने प्रकार की होती है। तो बुद्धि को प्रकार में बांटना बहुत ही कठिन काम है, लेकिन फिर भी थॉर्नडाइक जी ने बुद्धि के प्रकार बताए हैं। थॉर्नडाइक जी ने क्या बताया है? थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि तीन प्रकार की होती है। उन्होंने तीन प्रकार बताए हैं बुद्धि के। कौन कौन से हैं वो तीन प्रकार? फर्स्ट है अमूर्त बुद्धि, Abstract intelligence, इसे सैद्धांतिक बुद्धि भी कहते हैं। सेकंड है सामाजिक बुद्धि, सोशल Intelligence. थर्ड है यांत्रिक बुद्धि, मोटर Intelligence. तो मोटर जो है यांत्रिक है, उसे <clears throat> मूर्त बुद्धि भी कह सकते हैं आप। तो पहले समझते हैं अमूर्त बुद्धि, Abstract intelligence. अमूर्त, अमूर्त वर्ड का मीनिंग मैंने आपको पहले ही बताया है। अमूर्त का मतलब होता है कि वो चीज़ें, वो जो हमारे सामने नहीं है, जिसके बारे में हम सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं, तो वो होती है अमूर्त। तो इस अमूर्त बुद्धि का क्या प्रयोग है? इसका प्रयोग चिन्ह, प्रतीकों, सूत्र, अंक आदि से संबंधित समस्याओं को हल करने में किया जाता है। यानी कि जब हमें हमारे सामने कोई सिंबल है या कोई सूत्र, जैसे मैथ में होता है, तो हम हम सोचते हैं कि अच्छा ये ये सूत्र या फिर ये इक्वेशन है, ये क्वेश्चन है, इसमें कौन सा सूत्र लगेगा, हम सोचते हैं, इमेजिन करते हैं। तो अमूर्त बुद्धि का प्रयोग किस लिए किया जाता है? इमेजिनेशन के लिए, कल्पना करने के लिए। अमूर्त बुद्धि का प्रयोग ज्ञानोपार्जन के लिए किया जाता है। ज्ञान को एक लेने के लिए, इकट्ठा करने के लिए, प्राप्त करने के लिए भी अमूर्त बुद्धि का ही प्रयोग किया जाता है। यानी कि किसी चीज़ के बारे में हमें कुछ नॉलेज लेनी है या याद करना है तो तब भी हम अपनी अमूर्त बुद्धि को ही प्रयोग करते हैं, क्योंकि हम उस चीज़ को अपने दिमाग में रख रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं। तो अमूर्त बुद्धि रखने वाला जो व्यक्ति होगा वो फ्यूचर में क्या बन सकता है? वो फ्यूचर में वैज्ञानिक बन सकता है, दार्शनिक बन सकता है, लेखक बन सकता है, क्योंकि उसके अंदर इमेजिनेशन पावर है, वो सोच सकता है, तो वो लेखक बन सकता है, वकील बन सकता है। कि वकीलों को भी केस लड़ने के लिए सोचना पड़ता है ट्रिक्स को कि अच्छा मैं कौन सी ट्रिक अपनाऊँ या क्या बात बोलूँ, कैसे बात को घुमाऊँ, तो इन सब चीज़ों के लिए भी उसे वो अपनी Abstract intelligence, अमूर्त बुद्धि का प्रयोग करता है। सेकंड है सामाजिक बुद्धि, सोशल Intelligence.
सोशल Intelligence, सामाजिक बुद्धि, इस बुद्धि के द्वारा व्यक्ति समाज में समायोजन करता है। इसके द्वारा व्यक्ति एक दूसरे को सही ढंग से समझता है और व्यवहार कुशलता सीखता है। यानी सामाजिक बुद्धि नाम से ही है सोशल Intelligence, यानी इस बुद्धि को रखने वाला व्यक्ति कैसा होगा, सोशल होगा, सामाजिक होगा, उसे ग्रुप में रहना, समाज के साथ रहना, मिलजुल के रहना, ये सब पसंद होगा। तो इस बुद्धि का प्रयोग हम कब करते हैं, जब हमें समाज के साथ अपने आसपास के वातावरण में समायोजन करना है, व्यक्ति को समझना है, सामने वाले व्यक्ति को समझना है और उसके व्यवहार को समझना है, तब हम इस तरह की बुद्धि का प्रयोग करते हैं। तो इसके द्वारा विभिन्न व्यवसायों में सफलता प्राप्त करता है, यानी कि सामाजिक बुद्धि का प्रयोग जो होता है वो हम सोशल कह सकते हैं कि समाज से घुलने मिलने, उसमें व्यवहार कुशलता को प्राप्त करने के लिए प्रयोग करते हैं। तो इस तरह की बुद्धि रखने वाला व्यक्ति अपने फ्यूचर में क्या बन सकता है, वो अपने फ्यूचर में मंत्री बन सकता है, नेता बन सकता है। क्योंकि नेता को क्या चाहिए, वो आ, नेता कैसा होना चाहिए जो अपने सारी जनता को समझ सके, उसके साथ आ, उसकी समस्याओं को हल कर सके, उसको ऐसी बातें बोल सके जो कि ऐसी बातें, अपनी बातें समझा सके कि वो उसके लिए क्या कर सकता है। इसके बाद सामाजिक कार्यकर्ता कर सकता है, लोगों के साथ कार्यकर्ता बन सकता है, लोगों के साथ आ, लोगों की हेल्प करने वाला, व्यापारी बन सकता है। क्योंकि एक व्यापारी, एक बिजनेसमैन को भी कैसा होना चाहिए, व्यवहार कुशल होना चाहिए, सामने वाले को समझने वाला होना चाहिए, व्यक्ति को समझने वाला होना चाहिए। तो इस तरह की बुद्धि रखने वाला व्यक्ति ये ये बन सकता है। लास्ट है यांत्रिक बुद्धि, मोटर Intelligence. इस बुद्धि की समस्या से व्यक्ति सॉरी सहायता से व्यक्ति यंत्रों तथा भौतिक वस्तुओं का परिचालन करता है। यानी इस बुद्धि को आ, की हेल्प से क्या कर सकता है व्यक्ति, जो औजार हैं, यंत्र हैं, उनको कैसे चलाना है, उनको समझने का की कोशिश जब करता है तो वो अपनी यांत्रिक बुद्धि का प्रयोग करता है। तो या कह सकते हैं कि जो व्यक्ति है जिसको इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट है, यंत्रों में या फिर औज़ारों में, मशीनों में, तो वो कैसा है, वो यांत्रिक बुद्धि वाला व्यक्ति है। तो ऐसे व्यक्ति फ्यूचर में क्या बन सकते हैं, इंजीनियर बन सकते हैं, मैकेनिक बन सकते हैं, टेक्नीशियन बन सकते हैं, बढ़ई बन सकते हैं, मिस्त्री बन सकते हैं। तो इस तरह के व्यक्ति जो कि यांत्रिक बुद्धि रखते हैं वो ये सब बन सकते हैं। तो ये तीन प्रकार थे जो थॉर्नडाइक जी ने बताए कि बुद्धि के। इसके अलावा गैरेट जी थे, उन्होंने भी बुद्धि को बुद्धि के प्रकार बताए हैं, उन्होंने भी तीन प्रकार बताए हैं। मूर्त बुद्धि जिसे कॉन्क्रीट Intelligence कहते हैं, इसे गामक या आंतरिक बुद्धि भी कहते हैं, same motor and mechanical intelligence. Second अमूर्त बुद्धि Abstract intelligence, और थर्ड है सामाजिक बुद्धि सोशल Intelligence. सामाजिक बुद्धि को व्यवहारिक बुद्धि भी कहते हैं, क्योंकि व्यवहार व्यवहार हमारा सामने वाले से कैसा हो, हम कैसा व्यवहार करें समाज में, तो वो उसकी सोचने समझने की शक्ति हमें ये सामाजिक बुद्धि से ही आती है। तो ये तीन प्रकार हैं जो कि गैरेट जी ने बताए, और सेम है, वो चीज़ें सेम ही हैं बिल्कुल। तो इस अब अब बात आती है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। तो यूपी टेट पे तो सीधे सीधे ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि थॉर्नडाइक जी ने कौन-कौन से प्रकार बताए हैं, या फिर ये तीन प्रकार कौन से मनोवैज्ञानिक ने बताए हैं। बाकी आ, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि इस मूर्त बुद्धि रखने वाला व्यक्ति क्या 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 बन सकता है, तो उसमें आपको ऑप्शन दिया होगा। आ, या फिर ऐसे पूछ सकते हैं कि एक व्यक्ति है जिसका मन जो है वो बहुत सोचता है, इमेजिन करता है, कल्पनाएं करता है, तो वो किस तरह की बुद्धि रखता है या वो फ्यूचर में क्या बन सकता है। इस तरह से घुमा फिरा के क्वेश्चन इस टॉपिक से आ सकते हैं। तो I hope आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया हो। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक, अगर आपने अच्छे से समझा होगा तो आराम से आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर सकते हैं। और तब अब ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। तब तक के लिए आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। Bye bye.